सब्सक्राइब कीजिए हमारे channel Freaky kaal को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट अपडेट्स पाने के लिए। आज के इस वीडियो में हम the blob movie को डिस्कस करने वाले हैं, जिसे मैंने हाल ही में देखा था। The blob movie 1988 में रिलीज हुई थी और ये 1958 में इसी नाम से आई the blob movie की रीमेक है, जो इसी नाम के बुक पे बेस्ड है। The blob movie को डायरेक्टर चक रसेल ने डायरेक्ट किया है और ये एक Science-Fiction हॉरर movie है। The blob movie को I am D B पे मिले हैं 6.5 स्टार्स आउट ऑफ 10, रॉटन टोमेटोज पे इट इज 62% फ्रेश और इसका मेटाक्रिटिक स्कोर है 58 आउट ऑफ 100। तो चलिए इस मूवी को फर्दर डिस्कस करते हैं, जहां एंड में हम इस मूवी को डाउनलोड करने का तरीका और इससे जुड़ी कुछ इंटरेस्टिंग बातें भी डिस्कस करेंगे। So now with that said, let's start the intro. तो मूवी के पहले सीन में हम पॉल टायलर नाम के एक बंदे को देखते हैं जिसका रग्बी का मैच चल रहा था। यहाँ उसकी अच्छी परफॉर्मेंस है मैक पेनी नाम की एक चीरलीडर उसे इंप्रेस हो जाती है and Paul ask her for a date. Scene shift होता है और हम ब्रायन फ्लैगर नाम के एक बंदे को देखते हैं जो अपनी बाइक से स्टंट परफॉर्म करने की कोशिश करता है बट फेल हो जाता है। पर यहीं एक गार्बेज कलेक्टर उसे देखकर उसके लिए क्लैप करता है और उसे अप्रिसिएट करता है। ना उसी रात को जब वो अपने गार्बेज कैंस को क्रश कर रहा था, उसकी नज़र आसमान पे पड़ती है, जहाँ उसी से कुछ ही दूर एक मीटियोर आकर क्रैश कर जाता है। वो उसके पास जाने की कोशिश करता है बट जैसे ही वो उसके पास जाता है उसका डॉग काफ़ी अग्रेसिव बिहेव करता है और फिर भाग जाता है एज if कि वो बहुत डरा हुआ हो। बट स्टिल वो उसे चेक करने जाता है और यहाँ उसे क्रैश साइट पर एक चिपचिपा सब्सटेंस मिलता है। वो गार्बेज सेलर एक स्टिक की सेल हेल्प से उसे उठा लेता है और फिर उसे एग्जामिन करने लगता है। But all of a sudden वो सब्सटेंस उसके हाथों पे आकर उसे जकड़ लेता है, जैसे कि वो कोई लिविंग ऑर्गेनिज्म हो, यानी जिंदा जीव। यहाँ से सीन शिफ्ट होता है और हम केविन और टोनी नाम के दो बच्चों को देखते हैं जो कि मैक के ब्रदर्स थे। यहाँ ये दो बच्चे अपनी मॉम को झूठ बोलकर थिएटर में फ्राइडे द थर्टीन्थ मूवी देखने जाते हैं, क्योंकि मैक की मॉम उन्हें ये वायलेंट मूवी देखने नहीं देना चाहती थी। जिसके बाद यहाँ टायलर आ जाता है जो मैक को डेट पे लेके जाता है। यहाँ से हम ब्रायन को देखते हैं जो उसी एरिया में था और वो अचानक वो गार्बेज मैन उसके पे आके झपटने लगता है। वो उससे उसकी कुल्हाड़ी छीन लेता है और ब्रायन फील करता है कि वो उसे अटैक करने वाला है। बट स्ट्रेंजली वो गार्बेज मैन उस पर अटैक करने के बजाय उसी कुल्हाड़ी से अपने हाथ को काटने लगता है। बट जैसे जैसे वो अपना हाथ काटता था वो स्टिकी सब्सटेंस उसके हाथ को और तेजी से जकड़ लेता था और जब आखिरकार वो ऐसा नहीं कर पाता तो वो घबरा कर भागने लगता है और ब्रायन उसके पीछे पीछे जाता है, जहां वो रास्ते में टायलर और मैक की कार से उसका एक्सीडेंट हो जाता है जो अपने डेट के लिए जा रहे थे और उसके पीछे पीछे ब्रायन भी वहां आता है। टायलर को लगता है कि ब्रायन ने ही सब कुछ किया है, जिसके बाद वो तीनों से हॉस्पिटल लेके जाते हैं। आफ्टर एडमिटिंग ब्रायन वहां से चला जाता है और टायलर उस गार्बेज मैन को देखने उसके वार्ड में जाता है, जहां वो उसे बताता है कि he is not feeling well और उसे ऐसा महसूस हो रहा है जैसे कोई चीज उसे अंदर से खा रही है और फिर वो कहराना स्टार्ट कर देता है। टायलर दौड़कर डॉक्टर के पास जाता है और जैसे ही वो उसके ऊपर से ब्लैंकेट हटाते हैं तो वो देखते हैं कि उनके बॉडी के नीचे का पूरा हिस्सा डिसॉल्व हो चुका है, बिल्कुल पूरी तरह से गल चुका है, जैसे कि उसे एसिड में डाला गया हो, और उस आदमी की पेनफुल डेथ हो चुकी थी। टायलर फिर दौड़कर पुलिस को कॉल लगाने जाता है और तभी वो फील करता है कि उसके ऊपर कोई चीज टपक रही है, जो कि उसके टेबल पे आके लग रही है, जिससे टेबल पूरी तरह से पिघल रहा है, एकदम एसिड की तरह। और वो छत की दीवारों की तरफ देखता है और अचानक वो सब्सटेंस उसके ऊपर कूद जाता है और उसे पूरी तरह से अपने अंदर ट्रैप कर लेता है। उसके चीखे सुनकर मैग वहां आ जाती है और वो चीज टायलर के ब्लड को और उसके फ्लैश को पूरी तरह से गलाकर अपने में डिसॉल्व कर लेता है। मैग उसका हाथ पकड़कर खींचने की कोशिश करती है कि वो बसे बचा पाए और टायलर का हाथ उसके हाथ में आ जाता है। And that scene was very creepy, जिससे मैग वहीं बेहोश हो जाती है और वो लिविंग सब्सटेंस अब और बड़ा हो चुका था, जिसके बाद वो यहाँ से सीधे गटर के होल में भाग जाता है। जिसके बाद यहाँ कॉप्स आ जाते हैं, जिनमें शेरिफ हर्ब गयर और डिप्टी ऑफिसर बिल ब्रिक्स होते हैं, जो पॉल को इंक्वायरी के लिए लेकर जाते हैं। अगले सीन में हम टायलर के दोस्त और उसकी गर्लफ्रेंड को एक सुनसान एरिया में कार में देखते हैं, जहां मैनहोल के थ्रू वो एलियन सब्सटेंस फिर से वहां आता है, जिसके बाद हम जानते हैं कि क्या होगा। उन दोनों के भी दर्दनाक मौत हो जाती है। नाउ यहाँ मैग और टायलर की डेथ से वो ट्रॉमा में पहुंच गई थी। नाउ यहाँ मैग टायलर की डेथ से ट्रॉमा में थी और वो जीव मैनहोल में घूम रहा था। अगले सीन में हम पुलिस स्टेशन को देखते हैं, जहां सबूत ना होने के कारण उन्हें ब्रायन को छोड़ना पड़ता है और इसके बाद मैग उसे पिक करने आती है। मैग उससे अपॉलोजी मांगती है, जिसके बाद ये दोनों एक रेस्टोरेंट में जाते हैं जहां मैग भी आती है और वो उससे हेल्प मांगती है, क्योंकि अब तक सिर्फ उन दोनों ने ही उसे देखा था and no one was trusting on Meg कि कोई ऐसा जीव भी हो सकता है। यहाँ ब्रायन को खाना सर्व करने के बाद वही रेस्टोरेंट की ऑनर अपने किचन में जाती है, जहाँ वो पानी के नल में कुछ अनयूजुअल सा नोटिस करती है और अपने हेल्पर को उसे साफ करने के लिए बोलती है, जिसके बाद अचानक ही उस चीज से कुछ बाहर आता है और वो जॉर्ज को, जो कि वो उसका हेल्पर था, उसे पूरी तरह से निगल लेता है, या कहें तो उसे भी निचोड़ लेता है। जहां मैग और ब्रायन फ्रीजर की ओर भागते हैं और भागकर उसमें छुप जाते हैं और सरप्राइजिंगली वो थिंग उस फ्रीजर में भी आने की कोशिश करता है, बट जैसे ही वो अपने आप को उसके अंदर डालता है, उसके पार्ट्स क्रिस्टलाइज होकर टूटने लगते हैं और वो वहां से भाग जाता है। जहां रेस्टोरेंट के ऑनर बाहर आकर पुलिस को कॉल कर रही थी कि तभी उसके बूथ पे वो जीव हमला कर देता है और उसे पूरा का पूरा बूथ सहित ही निगल जाता है, या कहें तो उसे भी पूरी तरह से अपने में घुला लेता है। जिसके बाद वो फिर से जीव मैनहोल में चला जाता है और उसे ऐसा करते हुए एक रेवन नाम का बंदा देख लेता है, जो बाद में अंदर जाकर उसके क्रिस्टलाइज कुछ फॉर्म्स को कलेक्ट कर लेता है। यहाँ मैग और ब्रायन बाहर निकलते हैं और मैग और ब्रायन पुलिस के पास जाते हैं, जहाँ उन्हें पता चलता है कि उन्हें इस केस से जुड़ी कुछ इंपॉर्टेंट बात के लिए कहीं बुलाया गया है और वो कुछ गवर्नमेंट ऑफिसर से मिलने गए हैं। जिसके बाद ब्रायन भी वहां जाता है। यहाँ वो गवर्नमेंट के सीक्रेट बायोलॉजी एक्सपर्ट्स टीम से मिलते हैं, जो कुछ इन्वेस्टिगेशन करने आए थे गवर्नमेंट की तरफ से। मैक के पूछने पर यहाँ इनके हेड डॉक्टर मेडोस बताते हैं कि ये एक एलियन माइक्रोब है जो स्पेस से आया है और शायद ऐसा ही कुछ डायनासोर के एक्सटिंक्शन का भी कारण बना होगा। यहाँ से इस टीम के special operation head colonel Hargreaves भी आते हैं जो इन सभी को जाने के लिए बोलते हैं और वो उन्हें क्रैश साइट भी देखने नहीं देते हैं। उनके उनके अनुसार ये जगह बिल्कुल कॉन्टेमिनेटेड थी और उन्हें ये जगह बिल्कुल नहीं देखनी चाहिए। बट उनके स्ट्रेंज बिहेवियर से ब्रायन को उन पर शक हो जाता है, जिसके बाद वो अकेले जाने की कोशिश करते हैं, बट फोर्सफुली वो उन्हें वैन में बिठाकर भेज देता है। रास्ते में ही ब्रायन लॉक तोड़कर गाड़ी से कूद जाता है, बट मैग नहीं कूदती क्योंकि उनसे सभी पर बिलीव था। और जहाँ से मैग अपनी फैमिली के पास चली जाती है और ब्रायन वापस से क्रैश साइट पर। यहाँ वो चुपचाप सबकी बातें सुन रहा था और सबकी बातें सुनने पर उसे पता चलता है कि ये सभी the blob नाम के एक प्रोजेक्ट का हिस्सा है और ये क्रिएचर को डॉक्टर मेडोस ने स्पेस में बायोलॉजिकल वॉर के लिए डिजाइन किया है। ये सभी यूएस गवर्नमेंट के कहने पे किया गया है और उन्हें टेस्टिंग के लिए इसी टाउन को चुना क्योंकि ये काफी रिमोट इलाके में था और यहाँ ज्यादा लोगों की रिच नहीं थी। डॉक्टर मेडोस ये जानना चाहते थे कि blob आखिर कैसा काम करता है जब वो लिविंग सब्सटेंस को डिसॉल्व करता है। डॉक्टर मेडोस का एक जूनियर उन्हें वार्न भी करता है कि ऐसा चला तो वो पूरे यूएसए को मात्र दस दिन में ही निकल जाएगा, बट वो ये मानने को तैयार ही नहीं थे और उनका मानना था कि उसे कंटेन भी कर लिया जा सकता है और वो ऐसा इजीली कर लेंगे। सो वो उन्हें ऑर्डर फॉलो करने की हिदायत देते हैं और उनके धमकी भी देते हैं। ब्रायन ने ये सब देख लिया था और वो यहाँ से भागने की कोशिश करता है, जिसके बाद उसे भागते हुए सोल्जर्स दिखते हैं जो उस पर गोलियां चलाते हैं। ब्रायन यहाँ सक्सेसफुली एस्केप करने में कामयाब रहता है। यहाँ मैक को पता चलता है कि उसके दोनों भाई अभी भी घर से बाहर ही हैं और मैक समझ जाती है कि ये दोनों अभी भी थिएटर में ही होंगे। यहाँ blob थिएटर में भी अटैक करता है और कई सारे लोगों को कंज्यूम करता है, जिसके बाद blob जिसके बाद blob काफी बड़ा हो जाता है। यहाँ मैक बड़ी मुश्किल से अपने दोनों भाइयों को बचाती है और आखिरकार कोई मौका ना पाते हुए वापस से वो भी गटर में घुस जाती है ताकि वो वहां से कैसे भाग सके। यहाँ बचने के लिए जब वो गटर में घुसती है तो उसके पीछे पीछे blob भी आता है। यहाँ डॉक्टर मेडोस ने सारे गटर होल्स को सील कर दिया था ताकि कहीं से ये blob भाग ना सके और वो उसे कंटेन करने वाले थे, जहाँ ब्रायन भी उसे बचाने के लिए गटर में घुस जाता है। यहाँ गटर में blob का सामना करने और काफी सारी अनसर्टेनिटी के बावजूद भी वो लोग आखिरकार गटर से बाहर निकलते हैं और निकलने के बाद वो चैन की सांस ले ही रहे थे कि blob फिर से उन पर अटैक कर देता है, जिसमें उसके कर्नल हैग्रिस मारे जाते हैं। यहाँ डॉक्टर मेडोस को समझ में आता है कि उन्होंने क्या गलती कर दी और इससे पहले कि डॉक्टर मेडोस उसे कंटेन करने का कुछ तरीका बताते हैं, blob उन्हें भी मार देता है। बट एक्सीडेंटली जब blob फायर एक्सटिंग्विशर से निकली गैस से टकराता है तो वो दूर हट जाता है एज if कि वो उससे डर रहा हो। And that point Brian realise करता है कि उसे फ्रीज करके ही रोका जा सकता है क्योंकि सी ओ टू ड्राई गैस है और इसलिए वो डॉक्टर मेडोस की लिक्विड नाइट्रोजन से भरी ट्रक का इस्तेमाल करता है, जिसमें ट्रैप होकर आखिरकार blob के क्रिस्टलाइज टुकड़े आते हैं और ये सीन यही खत्म हो जाता है। जिसके बाद हम पोस्ट क्रेडिट सीन में रेवनर को देखते हैं, जो एक कल्ट बना चुका था और वो जजमेंट डे का इंतजार कर रहा था, यानी फैसले के दिन, और उसका आधा चेहरा बुरी तरह से डैमेज हो चुका था, जैसे उस पर एसिड से अटैक हुआ हो। और वो फिर उसी जार को निकालता है जिसमें उसने blob के क्रिस्टलाइज फॉर्म को डाला था, जो कि अब एक छोटा blob बन गया था। मूवी यहीं पे खत्म हो जाती है। तो ये थी मेरी explanation on the blob movie. और ये मूवी 1958 में आई the blob की स्टोरी लाइन पे ही बेस्ड है, बट 1958 में आई blob एक सचमुच के एलियन मीटियोर से आया था। बट वो मूवी खासी सक्सेसफुल नहीं रही थी, क्योंकि उसमें मूवी के हिसाब से, जरूरत के हिसाब से इफेक्ट्स बिल्कुल भी नहीं थे, क्योंकि वो 1958 में आई थी ऑब्वियसली, जिसकी कमी को 1988 में the blob ने पूरा किया। और अब तो रूमर्स ये भी हैं कि इसकी एक और रीमेक और सीक्वल भी बनने वाली है, but that will be seen. अब क्योंकि मूवी काफ़ी सिंपल है और इसकी स्टोरी लाइन कॉम्प्लेक्स बिल्कुल भी नहीं है, तो इसमें कोई थ्योरीज भी नहीं है। और अगर बात इसके सजेशन की करें तो मैं इसे वन टाइम वॉच ही बताऊंगा, क्योंकि 1988 के टाइम के हिसाब से भी इस मूवी ने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है। एंड मैं होप करता हूँ कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो। अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें, और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दें। तो मिलेंगे किसी अगले वीडियो में। More videos are coming up, stay tuned and till then bye bye.